सो अब आप इमेजिन ये करें कि 2021 में मोदी साहब की जो कैबिनेट है उसने कुछ 10 अरब dollar domestic semiconductor and display manufacturing गल करो। चाइनीज़ नाराज़ होकर बैठे हुए हैं, ML-1 आपको नहीं दे पा रहे। वो कह रहे हैं आपकी इकॉनमी में इतनी जान ही नहीं है कि 10 अरब डॉलर पे को डाइजेस्ट करे।
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आज पाक मीडिया बात करें कैसे भारत ने जो लोग chip manufacturing के लिए भारत में इन्वेस्ट कर रहे हैं उनके लिए $10 बिलियन देने का फैसला किया है और उसके मुकाबले पाकिस्तान ने एक रेलवे बनाने के लिए चीन से $10 बिलियन मांगे थे और चीन ने उन्हें उनके मुंह पे मना कर दिया, ये कह के कि ये $10 बिलियन वापस लौटाने की आपकी औकात नहीं है। और पाकिस्तानी मीडिया ये भी कह रहा है कैसे भारत ने मिशन मून के बाद मिशन सन का भी फैसला किया है। तो पाक मीडिया यहाँ भारत की तारीफ कर रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके वीडियो देखते हैं।
कि इंडिया जो है वो चिप मेकिंग के जो ग्लोबल जो एशिया मैप है उसमें इम्पोर्टेंट प्लेयर इंडिया होगा कि थाईलैंड होगा, डिस्कशन ये हो रही है। और दोनों ममालिक जो हैं वो सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग इन्वेस्टमेंट में भाग रहे हैं, दोनों भाग रहे हैं। वो कहता है हमारे पास ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आ जाए, वो कहता है हमारे पास ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आ जाए। सो अब आप इमेजिन ये करें कि 2021 में मोदी साहब की जो कैबिनेट है उसने कुछ 10 अरब डॉलर, ठीक है जी, का जो एक सपोर्ट प्रोग्राम दिया domestic semiconductor and display manufacturing गल करो। और आप पाकिस्तान को चाइनीज़ जो हैं वो ML-1 project नहीं दे रहे जो कि 10 अरब डॉलर का है। The reason behind is वो कह रहे हैं कि ये आपकी इकॉनमी इतने जोगी नहीं है, आपका मुल्क इतना जोगा नहीं है कि वो 10 अरब डॉलर की जो इन्वेस्टमेंट उसको डाइजेस्ट करे एंड then उस पर पे बैक करे। ये है फ़र्क। कहाँ मोदी ने 10 अरब डॉलर का domestic semiconductor and display manufacturing setup बना दिया, लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं। कहाँ वो ख़बरें आ रही हैं कि जनाब थाईलैंड और इंडिया जो है वो दोनों जो हैं वो रीड्रॉ कर रहे हैं इंडस्ट्रियल मैप एशिया का। सो अब आप देख सकते हैं कि हम कहाँ खड़े हैं, हम बातें कर रहे हैं, हम कह रहे हैं यार बलोचिस्तान वाले हो तुसी परेशान ना हो, असी तुहाडे नाल हाँ। तो अफ़गानिस्तान को कह रहे हैं कि यार आप जो है ना बस करें, अब बहुत होगी, आप जो है ना तुसी बंदे बन जाओ, तुसी साडी गल नहीं सुनते। ईरान को कह रहे हैं कि जनाब ठीक है, हम आपके साथ ऑयल ट्रेड नहीं कर सकते, बिज़नेस नहीं कर सकते, हम आपके साथ क्या कर सकते हैं, हम आपके जो वज़ीर ख़ारजा आए थे उनसे कहते हैं कराची में ना वो एक रोड का इफ्तिताह कर जो इमाम खुमैनी रोड का। These are the priorities. Chinese नाराज़ होकर बैठे हुए हैं, ML-1 आपको नहीं दे पा रहे। वो कह रहे हैं आपकी इकॉनमी में इतनी जान ही नहीं है कि 10 अरब डॉलर पे को डाइजेस्ट करे एंड then फिर उसको प्रोड्यूस करे, उसमें से इकॉनमी जो है वो उतना पैसा हो कि वो लोन भी उतारे और वो मुल्क भी चले। तो दुनिया फिर क्यों आपको भाई मुंह लगाएगी?
की, लेकिन उन्होंने बोला IT में भी हम डेवलपमेंट कर रहे हैं, एग्रीकल्चर में भी डेवलपमेंट कर रहे हैं, हर फील्ड में डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो फिर पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने की आए दिन खबर हम क्यों सुनते हैं जब हर चीज़ में हम डेवलपमेंट कर रहे हैं?
जी जी। असल में बदनीयती और करप्शन बहुत है यहाँ पे।
तो इसी के ऊपर हम क्या आपको नहीं लगता हमें बात करनी चाहिए?
तो
खाली ये कह देना चाहिए पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, नो डाउट ये हमारे दिलों में है, नारा भी लगना चाहिए, लेकिन जहाँ पे कुछ गलत हो रहा है उसे भी हमें पॉइंट आउट करना चाहिए।
ये आपने बिल्कुल सही फरमाया आपने। असल में एक नेगेटिविटी मैंने कुछ दिन पहले सोशल मीडिया में देखी, बल्कि कल ही देखी कि जिस तरह से पहले इंडिपेंडेंस डे मनाया जा रहा था तो अब नहीं मनाएगा।
ये बात
लाइक ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टिकटॉक सब पे इवन या ये बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बात है।
इवन व्हाट्सएप स्टेटस लोगों ने लगाया, किसी ने यूएस का झंडा लगाया हुआ है,
यही ये चीज़ मैंने अपने तकरीबन 30 इयर्स मेरी एज है, तो इससे पहले ये मैंने नहीं देखी अपनी लाइफ में।
ऐसे ही है,
तो ये चीज़ मुझे नेगेटिविटी कल मैं सोते हुए भी सोचा था कि ये फ़र्स्ट टाइम मुझे देखने को मिली है।
ठीक है। नहीं तो इस नेगेटिविटी की वजह क्या बनी?
तो लेकिन
मतलब जैसे ये भाई ने बात किया कि हमें हमेशा पाकिस्तान की तारीफ़ करनी चाहिए, अप्रिशिएट करना चाहिए, लेकिन ये इतनी बड़ी तादाद में अचानक सोशल मीडिया पे कैसे आ गए? ये पाकिस्तान से बाहर कोई के लोग हैं जो ऐसे कर रहे हैं या हम खुद ही इस तरीके से मायूस नज़र आ रहे हैं?
देखिए, ये तो कोई थर्ड पार्टी है जो सारे पाकिस्तान को ख़राब कर रही है, इसमें कोई शक नहीं।
अच्छा,
तो बाकी मेरा बात करने का मकसद यही है कि जो नेगेटिविटी मैंने देखी वो आज से पहले कभी नहीं देखी। लाइक लोग ये कह रहे हैं कि पहले कहते थे पाकिस्तान जिंदाबाद बाद, अब कहते हैं पाकिस्तान से जिंदा भाग।
ठीक है, हाँ ठीक।
वो पॉलिसीज जो कि हमारी तरफ नहीं बन सकी उस तरफ बन गई, और उन पॉलिसीज की बिना पर इस वक्त वो वहां पर कहाँ पर खड़े हैं और वो कह रहे हैं धड़ल्ले से हैं जी। तो ये उनका कहना था कि भारत दुनिया का अटूट साथी है, यानी दुनिया भर से उसकी दोस्ती है, दुनिया भर उसको सल्यूट करती है, दुनिया भर उसकी तरफ तिजारत के लिए आती है, उससे एग्रीमेंट्स करना चाहती है। भागे दौड़े चले आ रहे हैं सब लोग इंडिया की तरफ, और हमें तो नज़र नहीं आता ऐसा कोई कि किसी से इंडिया की जो इस वक्त ख़ास तौर पर यानी कि दो ही कंट्रीज ऐसे हैं ना, चाइना और पाकिस्तान। तो जो चाइना उससे भी कितने बड़े पैमाने पर उनकी ट्रेड है, और अभी कुछ दिन पहले चाइना की तरफ से कहा गया कि हमारे ऊपर क्यों पाबंदी लगा रहे हैं आप, क्यों इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जो है बंद कर रहे हैं, हमें तो आने दें, यानी जो भी है।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो भारत ने जो chip manufacturing के लिए $10 बिलियन देने का फैसला किया है, ये कोई नई खबर नहीं है। भारत ने ये कई महीनों पहले ही अनाउंस कर दिया था और इसीलिए आपने देखा होगा कि बहुत सारी कंपनियां chip manufacturing के लिए भारत में आ रही है, क्योंकि इससे उनका भी फ़ायदा होगा और ये $10 बिलियन में उन्हें भी पैसा मिलेगा और इससे उनका जो कॉस्ट है मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस शिफ्ट करने का वो भी कवर हो जाएगा। तो इसलिए बहुत सारी कंपनियां जैसे कि फॉक्सकॉन भारत में chip manufacturing का प्लांट बनाने जा रही है। तो ये $10 बिलियन देने का फैसला भारत ने कई महीनों पहले ही किया था, तो ये कोई नई खबर नहीं है। और ये पैसा देना भी भारत के लिए लॉन्ग टर्म में फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि भारत जब chip manufacturing करेगा तो अमेरिका भी ताइवान से शिफ्ट होकर भारत की तरफ आ जाएगा चिप के लिए। और पाकिस्तान में मज़ेदार चीज़ हुई थी, पाकिस्तान ने एक पब्लिक से पूछा था कि पाकिस्तान में क्या ऐसी chip manufacturing होती है, तो उस बंदे ने कहा था कि पाकिस्तान में सिर्फ पोटैटो चिप्स मैन्युफैक्चरिंग होती है। तो ये एक मज़ेदार चीज़ हुई थी जब ये अनाउंस हुआ था कि भारत में chip manufacturing प्लांट लगने वाला है। और आखिर में मैं ये कहूँगा, जहाँ तक ये चीज़ है कि चीन पाकिस्तान को $10 बिलियन रेलवे के लिए नहीं दे रहा, तो वो इसीलिए है कि सीपेक का पैसा पाकिस्तान पहले ही खा चुका है और उससे पापा जॉन के पिज्ज़े उन्होंने बना लिए। तो इसीलिए अब चीन भी पाकिस्तान को पैसा दे के दे रहा है कि पाकिस्तान ये पैसा वापस लौटा पाएगा या नहीं। वैसे पाकिस्तान कभी भी किसी का भी पैसा वापस नहीं लौटा था, पर चीन को अभी भी उम्मीद है कि पाकिस्तान चीन का पैसा लौटाएगा। तो देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.